दोस्तों हमने एक ड्राइंग बनाई हुए गाउं की ये चंपारन बिहार की है गाउं की ड्राइंग है इसका साइज है यहां से लेकर के और यहां तक 46 फीट है और यहां से लेकर के यहां तक आपका है 38 फीट साड़े साथ इंची 38 फीट साड़े साथ इंची की ड्राइंग है यानि 46 भाई साड़े 38 फीट की ड्राइंग है पहले मैं इसका का वाल बना लेता हूं उसके बाद से मैं आपको समझाता हूं यह इस को है और यह वाल है ठीक है उसके बाद से इसको भी बना लेता हूँ पहले ये वाली वाल बना लेता हूँ फिर दूसरा साइड वाल वाल बनाऊंगा ये हो गया और ये में गेट का है यहाँ पर ठीक है और दूसरी बात ये वाली हो गई पूजा रूम की पूजा रूम का हो गया और ये रूम का हो गया ये भी बना लेता हूँ ये वाल बना लोगा तो आपको साब साब दिखाई देगा कि क्या हमने बनाया हुआ है ये ये कि हां हो गया फिर यहां पर विंडो है छोड़ता सा यहां भी विंडो है और यहां भी ये पूरा वाल हो गया और एक वाल ये भी बना लेता हूं यहां से लेकर के यहां तक यहां से लेकर के यहां तक और ये भी ये ये भी हो गया ये भी हो गया ये वाल ये भी बना लेता हूं और ये भी और ये जो बात्रोम है उसका भी बना लिया और ये भी वाल बना लेता हूं सेड़ी के बगल में ये भी वाल बना लेता हूं ये गाउं की ट्राइंग है चमपारंजिला की एक क्लाइंट है जो उन्होंने हमसे बनवाया था वो और इस हिसाब से बनाना था कि बाद में अगर बटवारा हो तो कोई प्रॉब्लम ना हो इस तरह से गाउं की ड्राइंग हमने डिजाइन किया हुआ है अगर आपको भी अपने घर का नक्सा डिजाइन करवाना हो तो आप हमसे संपर कर सकते हैं यह में रोड से इंट्री है और दिया हुआ है और उसके बाद से यह पूरा इस टेफ से दिये हुए उपर आने के लिए तेन फूट ग्राण फ्लोर से उपर है यह तो जैसे इधर से आप इंट्री करेंगे तो यहां पर एक बरामदा मिलता है बरामदा का साइज है पंद्रा फूट पंद्रा फूट यहां से लेकरके इहां तक और इहां लेकरके इहां तक 8 फूट है और इहां से लेकरके और इहां तक पंद्रा फूट नौँ इंची है ठीक है जैसे ही आप अंदर खुषते हैं आपको इहां से ले करके और इहां तक पचीश फीट तीन इंची बाई इहां से इहां तक पचीश फूट तीन इंची है और इहां से ले करके इहां तक 15 फूट और जैसे आप इधर मैं आपको बता रहा हूं यह है गेस्ट रूम को साइज तेरा फीट साड़े सात इंची ठीक है यहां से लेकर के और यहां तक गेस्ट रूम आजब तक शेवत को साइज है ऑफ जबाद और आज़ करेजीका तक समय क्षेस के बगल में कीचन का रास्ता पीछें माने ये निकलने के लिए उनका जमीन था इसलिए दोनों तरफ रास्ता एसका साइज है आपका नौ फूट तीन इंची यहां से लेकर के यहां और यहां तक नौ फूट तीन इंची है और इसका चौड़ाई है यहां से लेकर के और यहां तक छाय फिट ठीक है और जब जैसे पीछे जाएंगे गदम कॉर्णर में एक रूम मिल जाता है यह बारा फिट साइज हो जाता है इसका और यहां से लेकर के यहां तक यह 14 फूट का यानि बारा बार चौदा का एक रूम मिल जाता है और उसके जर्ष्ट बगल में एक हमने पा'll फूट दस इंची और इसकी चोड़ाई है चारफुट चैशनची यानि इहस ले करके यहां तक यहां तक अंदर वाली वाल सक चारफुट चैशनची की इसकी चोड़ाएं और इधर बाथरुम भी आपका टॉआलेट भी ये पाच फुट दस इंची यह ंदस पदू जे स्वाह नहीं तक है और आ कि हां से ले और यहां तक चार फूट चार फुट छैंची ठीक है उसके बाद से सेड़ी यहां से बगल में चालो हो जाती है यहां से सीधे इस तरह से यहां से सेड़ी उपर जाएगा इस तरह से और सत्रह वे स्टेप पर फास फ्लूर पर सला जाएगा बिल्कुल इसका मेरर यह इधर वाला है जितना साज इसका है उतना ही साज इसका भी है और इसका भी यह यहां से मेरर किया हुआ है पूरा प्लॉट पूरा मेरर किया हुआ है और इस लाइन के इस साइड में जितना एरिया है उतना ही एरिया इस साइड में है इसमें और इसमें किवल इतना अंतर है यह जो देख रहे है यह कीचन की वाल मतलब यहां पर वाल हटा दिया गया है यहां पर वाल के वाल हटाया गया है ठीक है और यह जैसे में इंट्री यहां से इंट्री करेंगे तो यहां पर आपको देखे फ्यूचर कीचन अगर बाद में बटवारा होता है तो उनका एक कि यहां बना सकते हैं यह में डोर्स उनकी में इंट्री हो जाएगी इनका रूम भी 12 भाई 14 भूट का रूम हो जाता है यह वाला 12 है और यह वाला 14 है ठीक है और बिल्कुल यह अभी अभी देखेंगे तो यहां से लेकर कि यहां तक 12 फूट चार इंची और यहां से लेकर कि यहां तक है नौ फूट तीन इंची ठीक है अभी इलकुल स्के मेरा रहा के गेस्ट्रूम भी है कर दो्य के लिए और यहां से लेकर कि हीहां तक 12 फूट है ठीक है इस तरह से अपने ड्राइंग बनाई हुई है गाओं की ड्राइंग है दो भाईयों के लिए है और अगर आपको भी अपने घर का नक्सा बनवाना हो ता आप हमसे संपर्ट कर सकते हैं